सिकिम भारत के 22 राजिया जो कि भारत के उत्तरपूर्वी भाग में इस्तित है। आज हम भारत के 22 राजिया यानि सिकिम के तीमी नाफिंग ग्राम प्रसाशन केंद्र से और इस केंद्र द्वारा किये जाने वाले बिभीने योजनाये जो की सम्माननिय प्रदान मंत्री श्रीमान नरेंदर मोधी जी के मार्गरदर्शन में इस ग्राम प्रशासन केंद्र ने आरंब किया गया सतत विकास यानी सस्टेनेवन डेप्नोमेंट के बारे में बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्राम प्रसाशन केंद्र से उपरुक्त मार्ग दर्शन के अनुरुक विबिन सुविधायें एवं विकास का सूचना जन साधरण में टेकनोलोजी के माध्यम से सिग्र पहुचाया जाता है। ग्रामीन छेत्र में स्वाच्छथय अवियान एवं स्वाश्थय के छेत्र में जन साधरण को जागरुक करने का काम इस केंद्र द्वारा किया जाता है। इस ग्राम प्रसाशन केंद्र द्वारा बिबिन्य कारेक्रम जैसे की बरिष्ट नागरिक सम्मान कारेक्रम नारी कोसल विकास चिकित सा सिविर बच्चों के लिए ICDS में खेलाउना का सामागरी इतियादी भी उपलगद कराया जाता है इसके अतिरिक्त ग्राम सबा के माद्यम से संपूर्ण जन्ध सादर्नभिज विबिन्य भार्षिक योजनाय को साजा किया जाता है एओं जन्ता के मांग को चर्चा परिचर्चा कर सठिक ब्यक्ति को चुनकर विकासित किया जाता है संपुर्णा आयोजना किया गया कर्यक्रम का विबरन वेबसाइट के मद्यम से जनता बिज अबडेशन किया जाता है सिकिम भारत के पुर्वतर राज्या जोकी पहाडी छेत्र होने के कारण राज्या के बिबीनन इलाका अतित दुर्गम छेत्र है उक्त छेत्र में आवक जावज करने में परिशानिया को सामना करना पड़ता है उपरक्त परिशानियों को सरल करने हेतु इस पसाशन केंद्रा द्वारा अतित दुर्गम छेत्र के जनता के लिए एमजी नरेगा के मादेम से फूटपात, काउसेट, रेनवाटर हर्विस्टिंग जैसे योजन मुहाया कराया जाता है एवं कार्यपूर्ण होने उपरांत लावर्थियों को उपरक्त के बारे में पुस्तासकर ओडिट कराया जाता है ताकि कार्या को सठिक ढंग से किया है या नहीं संपूर्ण पंचाज सदस्या बारा नामपिंग जीपीउ के तरफ से आप सभी को समन